मिष्टी की दुनिया रानी मोना अपनी बेकरी में रहती थी। सवेरे सूरज के साथ ओवन गरमाता, आटे की खुशबू हवा में घुलती। मोना आटा गूंथती, हंसी गाती, केक को कला की तरह सजाती। उसके हाथों से निकलने वाली हर चीज में प्यार का जादू होता। उसकी दुकान छोटी थी पर प्यार से सजी। रंगबिरंगी कुकीज़ हंसती थी, ब्रेड की चोटी गुदगुदाती थी, पेस्ट्रीज़ मीठी कहानियां सुनाती थी। बच्चे वहां परीलोक ढूंढते, बूढ़े दादी-नाना बचपन याद करते। हर ग्राहक के लिए मोना के पास एक मीठा ख्वाब तैयार होता। एक दिन बरसात में एक भीगा हुआ कुत्ता भटकता आया। मोना ने उसे मीठा ब्रेड का टुकड़ा देकर सहलाया। वो कुत्ता रोज आने लगा, मोना उसके लिए छोटे बिस्कुट बनाती। धीरे-धीरे वो गली का प्यारा ब्रेड-कुत्ता बन गया। मोना बेकरी सिर्फ खाना नहीं देती थी, खुशियां बांटती थी। एक बार बीमार पड़ोसी के लिए मोना ने केक भेजा। उसका घर हंसी से भर गया। तब मोना समझ गई, उसकी सफलता मीठे स्वाद में नहीं, लोगों के दिलों को छूने में थी। उसकी बेकरी की छोटी खिड़की से मोना दुनिया को देखती थी। हर खरीदार के साथ एक कहानी जुड़ती, हर काटने के साथ एक मुस्कान खिलती। मोना की जिंदगी बेकरी के ओवन की तरह गरमाती थी, जहां आटे, चीनी और प्यार से खुशियों का स्वाद पकता था।